जै गुरू जी को परनाम आई संगत को जै गुरू जी सबने मिलके कहने सो सत्गुरू प्यारा मेरे नाल है एक चीज आप सिरफ इतना ध्यान में रखने सो सत्गुरू है आप जिन्दगे में कभी मार नहीं कर सकते गुरू जी का बहुत बहुत शुक्राना कितनी बार शुक्राना करूँ मैं आपको ब्यान नहीं कर सकता कोडियां दा मोल नहीं सी हीरे दें पै गया जदो तुम्हें दाता तेरे चर्ना में बै गया मैंने वो टाइम देखा है और आज क्या कहूं कि क्या नहीं सब कुछ है उस गुरू के घर में सिर्फ पाएगा वो जो गुरू से प्यार करेगा पिछले एक साल से लगाता पूरा यूपी हिमाचल गुमाया गुरू जी ने हाज़ियां लगवाई और हर रंग दिखाया कि मैं क्या नहीं कर सकता गुरू जी इस दा उनली सुप्रीम पावर आप अपना पास देखो क्या था प्रेजेंट क्या है और फ्यूचर कितना बढ़िया होगा क्योंकि हम गुरू की शरण में है आज से पहले हमने कोई पंडित, पुजारी, पार्टी, मोलवी, तंत, रमंत नहीं चोड़ा कोई मंदिर गुर्द्वारा नहीं चोड़ा आज कहा है गुरू की हाजरी में, 24 गंटे हमारी एक रोटीन बन गई है वर्टसप पे मैसेज देते रहना बड़े मंदिर, आज सोंबा रहे जाना आज वीर, शुकर, शनी ये कौन कर रहे, गुरू जी ने हमारा परिवार ऐसा बना दिया इससे पहले कभी आपने सोचा था जब तक गुरू जी से नहीं जुड़े थे कि हमारी दुनिया क्या है कोई काम नहीं था, टीवी के आगे बैट के सीरियल देख लिए, गरों में क्या होती थी प्रॉब्लम्स होती थी, आज आंटियों को पता है, दुपहरी होगी, बारवे जे सत्थंग तो जाने शामी जाने, राती जाने तो एक रोटीन बना दिया गुर जी ने सब को जीरो से हीरो बना दिया, तो कितना उनका शुकराना करे, कम है सत्थंग बड़े हैं, अंकल करने मैं फिर्च करूंगा, मगर एक सत्थंग की जो कड़ औ ये गुरू की बड़ी किरपा है सत्थंग बड़े हैं, आप सुबा तक हो में खड़ाओ, आपको पेशे सकती है मेरे पास तो टाइम ही टाइम है क्यों मैं तो उनकी डिस्पोजल पे हूँ जिन्दगी देने के लिए जिन की उमर चोबी से पच्चिस साल के बीच में ती मेरे को जानते नहीं पेचानते नहीं मैं को नुन उनको ये पता है कि टी एंकल है ये सत्संग करने आते हैं और मैं एक सत्संग पे गया चाना मुझे अठाइस तरीको डुगरी था मगर फैमली म अटेंग करना जरूरी था क्योंकि काफी बड़ा सत्संग था तो वहाँ जब सत्संग के बाद हम निकले तो कहते हैं अंकल आप हमारे साथ चलो आप अपनी गाड़ी पर क्यो जा रहे हो आंटी मेरी साथ आंटी को मैंन का यहां से जो बस जा रही आप उस पें चले जो आपर जैने का अरेज्मेंट करना है जो संगत पीछे से आ रही है कभी कोई मैसे करते करते हम रात को दस बजे खन्ना पुंचे खन्ना से जैसे डुगरी की तरफ जा रहे थे तो सामने से एक बड़ा ट्रक गाड़र का जा रहा था जिसके गाड़र बार निकले हुए थे वो ट्रक ने एकदम ब्रेक लगा दी है गाड़ी थी चोटी आल्टो दो बच्चे आगे बैठे थे मैं और एक अंकल पीछे बैठे थे ब्रेक लगी गाड़ी संबालनी मुश्किल होगी वहाँ से तो बचा लिया सामने से एक दूसरे ट्रक ने और पीछे से टेम्पो ने हिट कर दिया गाड़ी टोटल क्रेश बड़ा मंदिर वहाँ से सिर्फ पांच किलो मिटर था सेबादार पुंच गे हमें निकाला गया तीनों बच्चों को गुरुजी ने बिल्कुल एक स्क्रेट नी आने दिया मेरी टांगों शोल्डर और बाजू के उपर मल्टिपल फ्रेक्चर दिये बड़ी मुश्किल निकाला सेबादार आगे फड़ा पड़ डुगरी हॉस्टिल में ले गे गाड़ी को वहां से रिमूब किया क्योंकि गाड़ी के कुछ डॉकुमेंट्स में कमी थी तो जैसे सेबादारों गाइड किया कि ऐस ऐसे केस बंग जा यह डुगरी हॉस्टिल में गाड़ी को उठवा के रिखवाया गया सारी रात महाँ टीटमेंट चला दो बज़े पूरी मंदिर की टीम आ गई कि अंकल यह क्या हुआ मैं का यह हमारे बड़ा बहुत बड़ा कष्ट गुरुजी ने टाला है अगर हाइवे पे होता तो हमें दिन में तारे नजर आ जाते हैं सारी रात टीटमेंट चला सुबह यह हुआ कि आपकी सेबा नहीं आपने बैठना है मैंका नहीं हमाई किस परपस से हैं सुबह हम लोग सेवा में चलेगे साड़े आठ बजे गौवालों ने इतना प्यार संगत ने इतना प्यार दिया सारी रात कभी दूद कभी घी कभी हल्दी हमें मिलती नहीं पेन किडर इंजेक्शन भी लगे टेबलेट भी दे दी सुबह मुंचे तो हमें काज सेवा नहीं करने मैंका सेवा के लिए सारा दिन सेवा की शाम को साथ बजे मेरी आउंटी मेरे बच्चों को पतब तक पता नहीं था क्योंकि कुड़ते पजा में पहने गर्मी का टाइम सारी बैंडेड लिप्टी हुई थी कहीं प्लास्टर चड़ा था इनको शाम को बता लगा कि रात को कहते हैं आपने बताया नहीं मैं के देना क्या था टेंशन उनके आई अटेंशन करने के लिए ना देने के लिए शाम को महां से कार में बैट कि जब दिली आए रात को डे हैं कि आपकी तो पूरी सर्जरी होनी है कि कहते हैं इंफेक्शन भी फैल चुक है 24 गंटे के अंदर मैंका टर्टनेस के इंजेक्शन मैंने वहां से रात को डिस्चार्ड लिया घर आ गया उन्होंने लिख दिया कि अंकल अपने आप डिस्चार्ड लेके गिए आएंटी मेरी कहती है बच्चे गुरु जी की किरपा कि टोटल परिवार के बारा बच्चे डॉक्टर है सत्थंग शॉट किया है अधर वाइस आ 17 साल पहले गुरु जी ने एक खंट जोज जलवाई थी कि मेरी जोज जला दे अपने आप बुला लांगा मैं यादा टाइम नहीं गया गुरु जी के पास कुछ समय के ले गया बीच में फड़ा पड़ डुग्री हॉस्पिटल में ले गए गाड़ी को वहां से रिमूव क पाया गया सारी रात महाँ टीटमेंट चला दो बजे पूरी मंदिर की टीम आ गई कि अंकल ये क्या हुआ मैं कहीं ये हमारे बड़ा बहुत बड़ा कष्ट गुरु जी ने टाला है अगर हाई वे पे होता तो हमें दिन में तारे नजर आ जाते हैं सारी रात टीटमेंट चला सुबह ये हुआ कि आपकी सेवा नहीं आपने बैटना है मैंका नहीं हमाई किस परपस से हैं कि सुबह हम लोग सेवा में चलेगे साड़े आठ बजे गौवालों ने इतना प्यार संगत ने इतना प्यार दिया सारी रात कभी दूद कभी घी कभी हल्दी हमें मिलती नहीं पेन किरर इंजेक्शन भी लगे टैबलेट्स भी दे दी सुबह में सेवा में पूंचे तो हमें काज सेवा नहीं करने मैंका सेवा के लिए है सारा दिन सेवा की शाम को साथ बजे मेरी आंटी मेरे बच्चों को तब तक बता नहीं था क्योंकि कुँकि कुड़ते पजा में पहने से गर्मी का टाइम था सारी बैंडेट लिप्टी हुई थी कहीं प्लास्टर चड़ा था इनको शाम को बता लगा कि रात को कहते हैं आपने बताया नहीं मैं कर देना क्या था टेंशन उनके आई अटेंशन करने के लिए ना देने के लिए शाम को वहां से कार में कि आपकी तो पूरी सर्जरी होनी है कि कहते हैं इंफेक्शन भी फैल चुक है 24 गंटे के अंदर मैंका टर्टनेस के इंजेक्शन मैंने वहां से रात को डिस्चार्ड लिया घर आ गया उन्होंने लिग दिया कि अंकल अपने आप डिस्चार्ड लेके गें आन्टी मेरी कहत नहीं थी आज कितना शुकराना करो कि कि किसी की कमी को किछ मान भी सकता और वो किरपा रही गुरू जी की 70 साल पहले गुरू जी ने एक खंट जोड जलवाई थी कि मेरी जोड जला दे अपने आप बुला लांगा मैं यादा टाइम नहीं गया गुरू जी के पास कुछ समय कि ले गया बीच में गुरू ने बड़ी किरपा की घर से क्रिटिस्जम मिलता था कि अपने गुरू ते संबल देने कि दूजे गुरू तार ले हमारे गुरू जी है पंजाब में तो मैंका पहले गुरू माबाब दूसरे वो और तीसरे ये एक गुरू बीच में वो भी र जाजरियों की वज़े से गुरू जी घंटी इक आएगा पूरे परिवार नो उतार दांगा और वो उतार दिया डॉक्टर्स का कहना है कि आपकी टांगे भी कर जाएगी शोल्डर भी मैं कै मैं और क्या चाहता हूं मैं देखू इन डॉक्टरों में कितनी ताकत है और मेरे रब में दहाई महीने टांगों में स्वैलिंग इंफेक्शन सिर्फ एंटीबाइटिक मैंने ली और गुरू जी गाड़ी में लेटा के ले आते थे संगत की अंकल चलना है सत्संग पे मेरे आंटी कहती थी आपको पता नहीं क्या हो रहा है मगर आपका ट्रस्ट भी ठीक है क्योंकि हमने ये सब कुछ देख लिया क्या नहीं मेरी घर में हुआ बच्चों की एजुकेशन आंटी की बिमार जीरो था जीरो साइकल नहीं थी आज कितना शुकराना करूँ सबसे पहले एक माफी चाहूंगा लेट हुआ क्योंकि इतना ट्रैफिक का हम चले थे पांच बजे वहां से पहुंचे यहां पर सभा साथ साड़े साथ बजे तो ये भी एक शैद कोई उनका उसमें भी कोई र यूजवल अभी पुरा हरिजवार रिशिकेशो के आए हूं चार दिन पहले चार दिन का माँ स्टे था स्टे भी कहां संगत के यहां जाता हूं कई होटल में नहीं रुका इतनी प्यारी संगत के हां स्टे हो तो आया हूं तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपने गाड़ और अब सत्रा में तो गुरु जी की किरपा है पूरे परिवार पे संगत पे और शुकराना क्या करूं क्या करूं नहीं दिया बेटी एक हाट पे छोटे-छोटे सत्थंग में शेयर करता हूं बाकि यह अंकल कर ले उसके बाद जब तक आप कोगे हर सत्थंग में एक इच् अफसर मिलना गुरु ने अफसर दिया है तो हमें क्या करना है सिर्फ गुरु जी का नाम लेना है उठते बैठे सुटे जागते अपने लिए कभी गुरु से नहीं कहा और ना आँटी ने का मांगना नहीं है मांगिवी चीच वापिस जाती है और जो रब दे वो हमेशा के एक अरदास होती है मैंने आपको भी न कोंगा कि मांगो या मैं कुछ कर सकता हूं करना उन्हों नहीं है बस एक ध्यान रखना कि कोई पंडित पुजारी पाथी मोलवी अस्टालोजर दुनिया नहीं बदल दे सानू पता है बदल सकता है अत्यादियां लगी रहनू सानू पता है बदल सकता है अत्यादियां लगी रहनू जाए ग्रुजी आप अंकल कर लें फिर उसके बाद मैं आपकी सेवा में जब तक आप केंगे मैं ऐसे खड़ा होके खाजरी बरूगा विकॉस मैं 365 दिन रिष्टेदारी का कोई मतलब नहीं जैसे मेरी बेटी सोनिया ने क सोनिया जब मिली थी तीन साल पहले तो आंटी को मैंने वही कान बेटी है हाँ अंकल तो आज गुरु ने सब परिवारों पे मेहर की है गुरु जी की इतनी किरपा है कि बारा साल से कोई काम धंदा बीजनस नहीं सिर्फ यही मेरी नोक्री है कि तेरी हाजरी परना मेरा काम है और वो जब तक आप केंगे मैं आपकी सेवा में रहूंगा जै गुरु जी